दुश्मन शत्रु की जुबान बंद करने का पावरफुल टोटका, पावरफुल अमल। जी हाँ भक्तों, यदि आप अपने किसी दुश्मन से, अपने किसी शत्रु से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कोई अनावश्यक ही आपको बार बार परेशान करने की कोशिश कर रहा है, या आपके ऊपर या आपके परिवार के ऊपर किसी के ऊपर बुरी नज़र रखता है, या आपकी जान माल का दुश्मन बन बैठा है, तो आज हम आपके लिए बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका, महाशक्तिशाली अमल आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप हमारे द्वारा बताई हुई विधि से कर लेते हैं तो मात्र दो दिन के भीतर, सिर्फ दो दिन के भीतर आप अपने किसी भी शत्रु से, अपने किसी भी दुश्मन से छुटकारा पा सकते हैं। हमेशा हमेशा के लिए अपने शत्रु से छुटकारा पा सकते हैं। अपने दुश्मन को, अपने शत्रु को हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर सकते हैं। यह बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली शत्रु नाशक टोटका है। वैसे तो बहुत प्रसिद्ध टोटका है, लेकिन बहुत कम लोग, बहुत कम तांत्रिक लोग, बहुत कम बाबा लोग इस टोटके के बारे में, इस अमल के बारे में जानते हैं। तो चलिए आज हम आपको इसकी पूरी विधि बताते हैं कि इसको कैसे और किस प्रकार से करना है, किस दिन इसको करना है, सारा कुछ आज हम आपको बताएंगे। तो इसको करने के लिए आपको एक ताले की इसमें आवश्यकता होगी। जी हाँ, एक नया ताला आपको लेना है, कोई भी नया ताला आपको ले लेना है, ठीक है। अब आपको कैसे करना है, किस प्रकार से करना है, किस दिन करना है, सारा कुछ आज हम आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे। यदि यह वीडियो आप पूरी देख लेते हैं तो अपने दुश्मन से, अपने शत्रु से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा आसानी से पा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ताले को खोल लेना है, ठीक है, ताले को खोल ले लेना। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर, ताले के ऊपर सबसे पहले अपने शत्रु का नाम लिखना है, अपने दुश्मन का नाम लिखना है। जो भी उसका नाम है वो नाम आपको इसके ऊपर लिख देना है। जैसे कि मान लिया जाए उसका नाम रमेश है, तो आपको इसके ऊपर अपने दुश्मन का नाम लिख देना है, ठीक है। यह नाम हमने हिंदी में लिखा है, आप नाम अपनी मातृभाषा में लिख सकते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ताले को बंद कर देना है, ठीक है, ताले को बंद कर देना है। और एक मंत्र हम बताएंगे, वो मंत्र इसके ऊपर बोलना है। लाइटर लेना है, कोई भी चीज़ लेनी है और इसको इस प्रकार से ताले को गर्म करना है, ठीक है। जैसे ही आप इसको गर्म करना शुरू करेंगे और इसके ऊपर मंत्र बोलना शुरू करेंगे, वैसे ही आपका दुश्मन तड़पने लगेगा, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, मंत्र कैसे बोलना है ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। इस प्रकार से इसको गर्म करना है और पांच बार इसके ऊपर आपको मंत्र बोलना है। सिर्फ पांच बार के बोलने से ही यह मंत्र अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। मंत्र ध्यान से देख लीजिए, मैं बोल करके भी बता देता हूँ। ओम ह्रीं क्रीम अमुक शत्रु नाशनी हन हन फट स्वाहा। अमुक के स्थान पर आपको अपने शत्रु का नाम बोलना है, ठीक है। आपको लाइटर से इस प्रकार से ताले को गर्म करना है और बोलना है ओम ह्रीं क्रीम अमुक शत्रु नाशनी हन हन फट स्वाहा। ओम ह्रीं क्रीम अमुक शत्रु नाशनी हन हन फट स्वाहा। पांच बार आपको इसके ऊपर मंत्र बोल देना है। अब ताले का क्या करना है वो अच्छे से समझ लीजिए। इस ताले को आपको किसी भी सुनसान जगह पर जाना है, किसी भी सुनसान स्थान पर जाना है और ताले को आपको एक फुट का गड्ढा खोद करके वहाँ पर इसको दबा देना है, या फिर इसको किसी भी बहते हुए जल में भी प्रवाहित कर सकते हैं, ठीक है। एक फुट का गड्ढा खोद करके आपको मिट्टी में दबा करके चले आना है और बस दो दिन बाद देखेंगे आपका शत्रु तड़पने लगेगा। आपका शत्रु हमेशा हमेशा के लिए आपसे शत्रुता छोड़ देगा और हमेशा हमेशा के लिए शत्रु बर्बाद हो जाएगा।